देश के अंदर महाराष्ट्र और झारखंड, इन दोनों ही राज्यों के अंदर चुनाव चल रहे हैं और इन दोनों ही राज्यों को लेकर कई एजेंसियां अपना सर्वे जो है वो भी दिखा रही हैं कि आखिर में कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, कौन मजबूत नजर आ रहा है, चाहे वो इंडिया गठबंधन हो चाहे ये एनडीए गठबंधन हो, इन दोनों के अंदर किस तरीके का मुकाबला जो है वो नजर आ रहा है। इस रिपोर्ट के बारे में मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इस बीच में एक ऐसी खबर जो है वो चुनाव आयोग के कुछ अधिकारियों को लेकर आई है जो अपने आप में वाकई चौंकाने वाली है। जहां एक तरफ देश के अंदर चुनाव आयोग पर ये जिम्मेदारी होती है कि वो देश के अंदर, देश के किसी भी कोने में अगर चुनाव हो रहा है तो उसे वो निष्पक्ष तरीके से कराए। किसी भी तरीके की कोई गड़बड़ी हो रही है, कोई धांधलेबाजी हो रही है तो उसे चुनाव आयोग रोके और जो भी गलत कर रहा है उस पर सख्त से सख्त एक्शन ले, चाहे वो कोई पार्टी हो, चाहे वो कोई नेता हो या फिर कोई आम व्यक्ति हो। लेकिन तब क्या हो जब इसी चुनाव आयोग के कुछ अधिकारियों पर रिश्वत लेने के आरोप लग जाए और फिर एफआईआर भी दर्ज हो जाए, तो जनता कहां जाएगी, किसे देखेगी, किसका मुंह देखेगी कि देश के अंदर जो जिस पर ये जिम्मेदारी है, जिस पर ये भार है कि वो देश में अच्छे तरीके से चुनाव कराए, तो अब ऐसे में जनता किस तरफ जाएगी? दरअसल महाराष्ट्र जहां पर इस वक्त चुनाव होने वाले हैं, महाराष्ट्र में सियासी सरगर्मियां भी तेज न होती नजर आ रही हैं। इस बीच में महाराष्ट्र के अंदर एक ऐसी खबर सामने आई जहां चुन-, कुछ चुनाव अधिकारियों पर यह आरोप लगे कि उन्होंने एक व्यापारी से रिश्वत ली है और यह रिश्वत पिछहत्तर हजार रुपए की है। अब रिश्वत चाहे एक रुपए की हो चाहे एक करोड़ की, रिश्वत रिश्वत होती है। और वो सबसे बड़ी चीज हो जाती है कि किसी पार्टी, किसी नेता, किसी आम व्यक्ति पर नहीं बल्कि चुनाव आयोग के अधिकारियों पर लग रहे हैं। बिल्कुल पूरा मामला समझिए, गौर से देखिए इस मामले को, फिर इस पर बात करेंगे, फिर उन रिपोर्ट्स के बारे में भी बात करेंगे जो महाराष्ट्र और झारखंड को लेकर आ रही हैं। महाराष्ट्र के उल्हासनगर में रिश्वत के मामले में चुनाव आयोग के तीन अधिकारियों पर केस दर्ज किया गया। आरोप लगा कि उन्होंने एक व्यापारी से पिछहत्तर हजार रुपए की रिश्वत ली थी। बाद में पता चला कि व्यापारी के पास कैश के सारे दस्तावेज मौजूद थे। ऐसे में रिश्वत के पैसे उसे वापस कर दिए गए। चुनाव आयोग के सूत्रों के मुताबिक एक फूल व्यापारी बाबन आमले शुक्रवार की रात अहमदनगर जा रहे थे। किसानों का पेमेंट करने के लिए उनके पास साढ़े सात लाख रुपए के कैश थे। तो अब आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से चुनावों के अंदर धांधली जो है, कोई पार्टी के नेता या कोई पार्टी तो छोड़े, यहाँ पर चुनाव आयोग के अधिकारी ही ऐसी गड़बड़ियों में संलिप्त नजर आ रहे हैं, रिश्वत लेते नजर आ रहे हैं, तो हम और लोगों से क्या उम्मीद करें? ऐसे में जहां एक तरफ पहले से ही चुनाव आयोग तमाम तरह के सवालों में घिरा हुआ है, उसकी निष्पक्षता पर सवाल उठ रहे हैं, और इस तरीके की अगर जब खबरें सामने आएंगी तो देश के लोग किस ओर देखेंगे? देश के अंदर जो देश का जो लोकतंत्र है वो किस, वो किस ओर जाएगा?
जहां एक तरफ चुनाव आयोग के अधिकारियों को लेकर खबर आई है, वहीं इन दो राज्यों के मैं आपको जो है चुनावी ग्राउंड रिपोर्ट्स जो है वो बताऊंगी कि किस तरीके से जो सैंपल जो इस वक्त जो कुछ बड़ी-बड़ी एजेंसियां जो सर्वे करती है वो क्या कुछ कह रही हैं। झारखंड को लेकर अभी हाल फिलहाल में आया, महाराष्ट्र को लेकर जो है पहले एक सर्वे आ चुका है, ये लोकपोल का सर्वे है जिसके अंदर देखिए झारखंड के अंदर किस तरीके से क्या कुछ दिखाया गया, जहां पर अभी हाल फिलहाल के अंदर जो एक तरीके से तेरह नवंबर को ही पहले चरण का चुनाव होने वाला है और कुछ घंटे आप कह सकते हैं बचे हुए हैं। ऐसे में जो लोकपोल का जो ये सर्वे आया है वो अपने आप में और बहुत तस्वीरें जो है वो साफ करता हुआ नजर आएगा। बहरहाल इन सर्वेस पर हम पूरी तरीके से तो उम्मीद नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पिछले कुछ वक्त से जिस तरीके से ये सर्वे एजेंसियां हो, चाहे जो एग्जिट पोल्स बताने वाले लोग हैं, वो किस तरीके से बहुत सारी चीजें गलत साबित हुई या बहुत सारी चीजें चौंकाने वाली सामने आई, दिखाई कुछ देता और नजर कुछ आता, जैसे भी हरियाणा के मामले में हम सभी लोगों ने देखा। लेकिन अब झारखंड को लेकर क्या कुछ आया है वो भी नजर डाल लेते, क्योंकि ये एक जानकारी है और वो आपसे साझा करना जरूरी है, क्योंकि दर्शकों को सब चीजें पता होनी चाहिए। अब ऐसे में जो ये सर्वे है वो क्या कुछ झारखंड को लेकर कह रहे हैं, सबसे पहले वो जानिए। झारखंड के अंदर देखिए जो ये पूरी की पूरी सर्वे इसमें बताया गया कि पूरा महीने भर ये सर्वे इन्होंने किया है और उसके बाद अब जिसके अंदर लगभग 500 सैंपल्स पर असेंबली और कॉन्स्टिट्यूएंसी से लिए गए, जिसमें लगभग चालीस हजार पांच सौ सैंपल्स जो हैं वो इनके पास इकट्ठे हुए हैं, जिसमें एनडीए छत्तीस से उनतालीस, इंडिया इकतालीस से चवालीस और बाकी तीन से चार होते नजर आ रहे हैं, तीन से चार सीटें नजर आ रही हैं। तो झारखंड के अंदर आप देख सकते हैं कि एक तरीके से इंडिया गठबंधन जो है यहाँ पर उसे मजबूती के साथ दिखाया जा रहा है कि एक तरफ जहां हम देख रहे हैं कि बीजेपी के कई नेता किस तरीके से झारखंड के अंदर झारखंड के मुख्यमंत्री के ऊपर किस तरीके के आरोप लगा रहे हैं या झारखंड की सरकार को किस तरीके से घुसपैठियों को लेकर घेरते हुए नजर आ रहे हैं, तमाम घोषणाएं, तमाम वादे जो हैं वो बीजेपी सरकार कर चुकी है। ऐसे में जब ये रिपोर्ट सामने आते हैं तो वाकई बीजेपी के लिए झारखंड में चिंता बढ़ाने वाली है कि इंडिया गठबंधन जो है वो मजबूत होता नजर आ रहा है, लेकिन अब इसका असर जो है वो चुनावी नतीजों पर कितना दिखेगा ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। अब महाराष्ट्र को लेकर जो सर्वे आया था वहां भी देखिए, क्योंकि ये दोनों ही राज्य बहुत महत्वपूर्ण राज्य हैं और लोकसभा चुनावों के अंदर तो जो हाल हुआ वो तो सबने देखा। अब महाराष्ट्र का देखिए क्या सर्वे कह रहा था, ये भी लगभग काफी महीनों तक ये पूरा सर्वे इन लोगों ने किया, जिसमें 500 सैंपल्स जो थे पर असेंबली और कॉन्स्टिट्यूएंसीज थे और जिसमें लगभग डेढ़ लाख के करीब इन्होंने ये सैंपल्स महाराष्ट्र से लिए। झारखंड के मुकाबले महाराष्ट्र बड़ा है, आप सभी लोग जानते हैं। तो उसके अंदर एनडीए की स्थिति आप देखें जिसमें 115 से 128 सीटें जो हैं वो एनडीए को मिलती नजर आई, एमवीए को 141 से एक सौ चौवन और बाकियों को 5 से 18।
ये महाराष्ट्र के अंदर ये लोकपोल का सर्वे, आपको याद होगा कि अभी हाल फिलहाल में आरएसएस ने क्या कहा था कि मजबूत हो रहा है एनडीए और अच्छी खासी सीटों के साथ बढ़त बनाएगा, लोकसभा चुनावों में जैसा प्रदर्शन रहा वैसा होता हुआ नजर नहीं आएगा। लेकिन जो ये सर्वे है बहुत कुछ अपने आप में बता रहे हैं, क्योंकि देखिए अब पूर्व में जिस जो भी चीजें हुई, अब मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अब ये एजेंसीज जो हैं वो भी और ज्यादा कह सकते हैं कि ध्यान से अपने सर्वे को करने में पे मजबूर भी हो गई होंगी एक तरीके से, क्योंकि पिछली कई बार हमने देख लिया कि किस तरीके से इन एजेंसीज की एग्जिट पोल बताने वाले लोगों की क्या भारी फजीहत जो हुई है वो नजर आई। लेकिन अब कुछ एजेंसी आप जब सर्वे सामने आ रहे हैं तो वो आपके सामने रखना भी जरूरी है कि आखिर में क्या कुछ ये सर्वे और एजेंसियां कह रही हैं, क्योंकि देखिए महाराष्ट्र के अंदर एक तरफ महायुति पूरा जोर शोर लगाए हुए कि चुनाव को हम किसी भी तरीके से जीत लें, और पहले जहां एक तरफ कई महायुति के अंदर जो बीजेपी पार्टी है वो किस तरीके से कई बागी नेताओं पर अपने कार्रवाई करती हुई नजर आई, किस तरीके से कई बयान जो हैं वो महायुति के भीतर से ही आ रहे हैं, कभी अजीत पवार और कभी बीजेपी पार्टी आमने सामने नजर आ रहे हैं, तो कभी हम एकनाथ शिंदे और बीजेपी पार्टी को आमने सामने आती नजर आ रही है। उस बीच में अमित शाह के कई बयान जो हैं वो निकलने लग रहे हैं कि किस तरीके से देखिए अभी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, लेकिन आने वाले समय में जो है वो ये बैठ कर तय किया जाएगा कि कौन मुख्यमंत्री होगा। तो यानी सोचिए ये अभी जिनकी सरकार एक तरीके से आ, बनने में ही मुश्किल है, वो आगे आने वाले मुख्यमंत्री के बारे में सोच रहे हैं। वैसे हर पार्टी सोचती है कि अगर जीतेंगे तो क्या किया जाएगा, कौन चेहरा होगा, लेकिन ये सारी चीजें चुनावों से पहले ही महाराष्ट्र महायुति के बीच दरार डाल रही है एक तरीके से। ऐसी चीजें महाविकास अघाड़ी के बीच में भी, लेकिन अभी उनके बीच में खुलकर ये बातें सामने नहीं आ रही हैं चीजें कि आखिर में असल में वहां पर क्या चल रहा है, क्योंकि जो एक वॉर जो है महायुति के भीतर की वो साफ निकलकर सामने आ रही है। बहरहाल आप लोग इस सर्वे के बारे में क्या कुछ कहेंगे? चुनाव आयोग जिस पर ये चुनाव कराने की जिम्मेदारी है, उनकी जो ये खबर सामने आई है उस पर आप लोग क्या कहेंगे और इन चुनावों को आप किस तरीके से देख रहे हैं, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और ऐसे अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।